गाइस bubble sort का जो कोड है C Language में वो इतना आसानी से आप लोग कर सकते हो ना कि आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद खुद ही कहोगे कि यार इतना इजी bubble sort का कोड था कि यार मतलब मज़ा ही आ जाएगा आप लोगों को। तो अगर आप लोगों ने ये playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको ज़रूर एक्सेस कर लेना। अब जल्दी से कोड में मूव करते हैं bubble sort के कि क्या bubble sort का कोड हम लोग किस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये फिफ्टी वन वीडियो है तो fifty one underscore bubble sort लिख दूंगा मैं यहाँ पर और bubble sort dot C, C की बॉयलर प्लेट यहाँ पर लगाऊंगा मैं। और C की बॉयलर प्लेट लगाने के बाद आप लोग देखो यहाँ पर मैं आ, एक फंक्शन लिखूंगा bubble sort के लिए, ठीक है, एक सिंपल सा फंक्शन लिखूंगा। लेकिन उससे भी पहले यहाँ पर मैं एक इंटीजर एरे बना लूँगा और इस इंटीजर एरे के अंदर मैं कुछ एलिमेंट्स डाल दूंगा। ये एलिमेंट्स कुछ भी हो सकते हैं, मैं भी इनको इंटीजर के लिए कर रहा हूँ। आ, आप लोग चाहें तो C plus plus भी यूज़ कर सकते हैं। मैं C Language इसलिए यूज़ करता हूँ क्योंकि ज़्यादातर लोग समझ जाते हैं C Language जिनको आती है, और उसी के साथ साथ जिनको C plus plus आती है वो भी समझ ही जाते हैं। बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ हैं दोनों लैंग्वेज में, तो कोई दिक्कत आप लोगों को होने वाली नहीं है। तो यहाँ पर एन इज इक्वल टू इसका साइज़ एक दो तीन चार पाँच छः, छः इसका साइज़ है और आ, सिर्फ इतना ही मैं भी यहाँ पर बनाना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर एक इसका साइज़ जो था वो ले लिया एक वेरिएबल में, और उसी के साथ साथ यहाँ पर मैंने अब क्या करना है कि एक प्रिंट एरे फंक्शन बनाना है। तो प्रिंट एरे एक फंक्शन होने वाला है जो कि एक एरे को लेता है और उसको प्रिंट करता है। और मैं बिल्कुल भी इसमें जो है टाइम वेस्ट नहीं करूँगा और बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करूँगा इस चीज़ में कि आ, किस तरह से इस एरे के एलिमेंट्स को प्रिंट किया जाए, क्योंकि यार कोडिंग आप लोगों को C Language में आती है और आप लोगों को बिल्कुल भी ऐसी कोई दिक्कत होगी नहीं इस चीज़ को लेकर, क्योंकि ऑलरेडी यार हमने इतने कोड लिख लिए हैं अभी कि अगर मैं समझाने लग गया ना बहुत डेप्थ में तो मजाक हो जाएगा, ठीक है। तो मैं मजाक करना नहीं चाहता हूँ। और यहाँ पर मैं प्रिंटफ लिखूँगा और परसेंटेज डी लिखूँगा। यहाँ पर मैं परसेंटेज डी लिखता हूँ और उसके बाद यहाँ पर ए आई लिख देता हूँ, ठीक है। तो ए नाम का एक एरे है, ए आई मैंने यहाँ पर लिख दिया है और सेमीकोलन लगा दिया है, इसको सेव कर दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर ये कह रहा है कि ये एक एरे नहीं है, ओके, तो मुझे यहाँ पर इंट स्टार लिखना पड़ेगा और इसको मैं सेव करूंगा और मैं इस प्रोग्राम को रन करूंगा तो नो सरप्राइजेस 1254 और ये सब मुझे प्रिंट होके आ जाएंगे। एक स्पेस भी अगर दे दूं तो मेरा जो एरे है वो अच्छी तरह से प्रिंट हो जाएगा, 12 54 65 7 23 9। बट ये इस वीडियो का मुद्दा नहीं था, इस वीडियो का मुद्दा था bubble sort, कि आपको एक एरे और उसका साइज़ अगर दिया जाए तो आपको bubble sort की सहायता से एरे को सॉर्ट कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि लिखूँगा printing the array before sorting, ठीक है। एक बार हम एरे को प्रिंट करेंगे सॉर्टिंग से पहले, एक बार हम एरे को प्रिंट करेंगे सॉर्टिंग के बाद, और यहाँ पर लिख दूंगा मैं function to sort the एरे, ठीक है, ये सॉर्ट करेगा फंक्शन एरे को, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने जो है आ, ये जो bubble sort है इसको रन कर दिया, लेकिन ये bubble sort है कहाँ पर, हमने bubble sort तो बनाया ही नहीं अभी तक। तो आ जाओ यार bubble sort फंक्शन भी बना लेते हैं। तो bubble sort फंक्शन मैं यहाँ पर बनाऊंगा, क्या क्या ये कुछ रिटर्न करेगा, क्या इसको कुछ रिटर्न करने की ज़रूरत है? नहीं यार, इसको कुछ रिटर्न करने की ज़रूरत नहीं है, बस हमारा जो एरे है वो सॉर्ट कर दे और इसको हम काफ़ी दुआएं देंगे, इतना ही कर देगा। तो इंट एन लिखूंगा हम, इंट एन लिखूंगा मैं, ठीक है, इंट एन। और यहाँ पर क्या करेंगे कि दो फॉर लूप लगाएंगे, ठीक है। ये तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल सी चीज़ है कि दो फॉर लूप लगाएंगे। दो फॉर लूप क्यों लगाएंगे ये भी आप लोगों को बताता हूँ। पहला फॉर लूप कहाँ तक चलेगा, तो पहला फॉर लूप किस चीज़ का है ये भी आपको बता देता हूँ। फॉर नंबर ऑफ पासेस, ठीक है, हर पास का एक फॉर लूप, और जो अंदर वाला फॉर लूप होगा, और ये जो नंबर ऑफ पासेस वाला for loop by the way कितनी बार चलेगा, ये एन टाइम्स चलेगा, ये तो सबको क्लियर है, ठीक है। तो I is equal to zero से लेके ये एन तक चलेगा, इनफैक्ट ये एन माइनस वन तक चलेगा, एन तक नहीं चलेगा। अब आपको एन माइनस वन तक क्यों चलेगा, इस चीज़ को समझाने के लिए मैं आप लोगों को लेकर चलना चाहता हूँ bubble sort वाले उस डायग्राम में जो कि मैंने आप लोगों को बनाकर दिखाया था।
गाइस इस वीडियो।
और यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को लेकर जाऊँ यहाँ पर जिसमें मैंने bubble sort आपको एक्सप्लेन किया था वीडियो में, उसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि सात ग्यारह नौ दो सत्रह चार ये जब एरे है लेंथ सिक्स का, तो हमने कितने पासेस किए थे इसके लिए। अगर आप लोगों को याद हो तो हम लोगों ने इसके लिए किए थे पाँच passes, N minus one passes किए थे, क्योंकि अगर हमने एन माइनस वन एलिमेंट्स को उनकी जगह पर लगा दिया तो जो बचा हुआ एलिमेंट है वो ऑटोमेटिकली अपनी जगह पर होगा, ठीक है, ये बात थी। तो यहाँ पर एन माइनस वन तक हमने एन माइनस वन पासेस चलाए, ठीक है। हर पास में हमने क्या किया था, तो मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ हर पास में हमने क्या किया था। हर पास में हमने इन दो एलिमेंट्स को कंपेयर किया, यानी कि ज़ीरो वाले एलिमेंट को और वन वाले एलिमेंट को। अगर ये दोनों अपनी अपनी जगह पर नहीं थे तो हमने इनको जो है रिप्लेस करना था। अब यहाँ पर ये अपनी जगह पर थे इसलिए हमने कुछ नहीं किया। फिर ग्यारह और नौ को हमने देखना था, तो हाँ हमें इन्हें रिप्लेस करने की ज़रूरत पड़ी क्योंकि नौ जो है वो छोटा है ग्यारह से, तो नौ पहले आएगा ग्यारह बाद में आएगा। फिर नौ और दो की बात करें तो आ, फिर यहाँ पर ग्यारह आ गया था, बाय the way ग्यारह आ गया था। अब ये एरे मेरा बन चुका है, अब मैं इसको देखूंगा, ऊपर वाले को नहीं देखूंगा। अगर मैं यहाँ पर कंपेयर करूँ ग्यारह और दो को तो मुझे रिप्लेस करना पड़ेगा, तो मेरा एरे ये बन गया है, ये जो अभी आपको दिख रहा है। तो मुझे ज़ीरो वन को करना है, फिर उसके बाद जो भी एरे नया आएगा उसमें वन और टू को करना है, फिर जो भी एरे नया आएगा उसमें मुझे टू और थ्री को करना है, फिर उसके बाद जो भी एरे नया आएगा उसमें मुझे थ्री और फोर को करना है, फिर जो भी एरे नया आएगा उसमें फोर और फाइव को करना है और स्वैपिंग करनी है, ठीक है। तो जो पास वाला हमारा लूप है वो अंदर आएगा। पास वाला मतलब पी ए डबल एस वाला, नज़दीक वाले लूप की बात नहीं हो रही है, मैं P A double S pass जो है मेरा उसकी बात कर रहा हूँ। तो एक और फॉर लूप लिखूंगा मैं, और यहाँ पर मैं लिखूंगा int j is equal to zero. अच्छा ये कहाँ तक चलेगा, कहाँ तक आप लोगों को पासेस चलाने पड़ते हैं, ये एक रहस्य है, ठीक है। कितनी बार आप लोगों को ये करना है, तो देखो यहाँ पर पहले पास में क्या था, पहले पास में आप लोगों को एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है, कितने कंपैरिजन करने पड़ रहे थे आप लोगों को, यहाँ पर दिखाता हूँ, पाँच कंपैरिजन करने पड़ रहे थे। पाँच क्या है, एन माइनस वन, तो पहले वाले के लिए एन माइनस वन करना पड़ रहा है, ठीक है। दूसरे पास के लिए कितना करना पड़ रहा था, आ जाओ देखते हैं, चार कंपैरिजन यानी कि n minus one minus one यानी कि एन माइनस टू। फिर उसके बाद तीसरे पास के लिए मुझे कितना करना पड़ रहा था, ये भी, ये भी देख लेते हैं, हमने इसकी बात करी थी। तीसरे पास के लिए कितना करना पड़ रहा था, आ, तीसरे पास के लिए कितना करना पड़ रहा था हमको, हाँ ये रहा, तीसरे पास के लिए हमको तीन कंपैरिजन करने पड़ रहे थे, दूसरे पास के लिए चार कंपैरिजन करने पड़ रहे थे। तो अगर मैं बोल दूँ n minus one minus i comparison करने पड़ेंगे आपको, तो ये फॉर्मूला बिल्कुल सही सही बैठ जाएगा। अब आपको ये कहाँ से आ गया n minus one minus i, पता भी नहीं चला कैसे ये बनाया क्या हैरी भाई आपने, ये पता ही नहीं चला क्या किया, n minus one minus i कैसे लिख दिया। तो देखो यार मैंने क्या किया, एक टेबल बनाई। अगर आपको समझना है ये कैसे आया तो एक टेबल बना लो, ठीक है। वहाँ पे लिखो एन की वैल्यू और वहाँ पे लिखो नंबर ऑफ कंपैरिजन्स की वैल्यू, ठीक है। तो पास नंबर वन जो है उसमें कितने कंपैरिजन्स हैं, जो आपका पहला पास है, ठीक है, आई की वैल्यू ज़ीरो रहेगी, ठीक है, आई की वैल्यू ज़ीरो रहेगी पहले पास के लिए, ठीक है। तो n माइनस वन कंपैरिजन यानी कि n minus one minus i comparison, i की वैल्यू ज़ीरो है। यहाँ पर n minus one minus one यानी कि n माइनस टू कंपैरिजन, फिर यहाँ पर n minus one minus one minus one यानी कि n माइनस थ्री कंपैरिजन्स, ठीक है। और उसके बाद जो नंबर ऑफ कंपैरिजन्स हैं वो आपके एकदम एक मैथमेटिकल फॉर्मूले में हमने बना लिए जो कि n minus one minus i है। तो ये for loop number of passes के लिए, और ये जो फॉर लूप है for number for comparison in each pass, तो हर पास में कुछ कंपैरिजन्स होंगे वो इस फॉर लूप के अंदर होंगे। जैसे कि ज़ीरो को वन से कंपेयर करना, वन को टू से कंपेयर करना, टू को थ्री से कंपेयर करना, क्या कंपैरिजन करेंगे हम इसके अंदर। तो वीडियो के अंदर मैं ये यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, सात ग्यारह नौ दो सत्रह चार। सबसे पहले सात और ग्यारह में करेंगे, क्या कुछ रिप्लेसमेंट करने की ज़रूरत पड़ी? नहीं पड़ी, ठीक है। ग्यारह और नौ में करेंगे, ठीक है। थोड़ा इसको पीछे लेके जाता हूँ जहाँ पर मैंने इंडेक्स भी लिखी हुई थी। हाँ ये देखो मैंने इंडेक्स लिखी हुई है। ज़ीरो वन को कंपेयर किया, सेवन और इलेवन को जगह पे थे, स्वैप करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। यानी कि जो मेरा ए जे प्लस वन था वो बड़ा था ए जे से, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक कंडीशन लिखूंगा, मैं कहूँगा इफ, कुछ इस तरह से लिखूंगा और लिखूंगा ए जे, जो ए जे है मेरा वो अगर आगे वाले से बड़ा है, अगर वो आगे वाले से बड़ा है समझ रहे हो? यानी कि अगर जो सात है ये ग्यारह से बड़ा है तो स्वैपिंग कर दो। यहाँ पर मुझे करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, इसलिए मैं आगे बढ़ा। फिर जे की वैल्यू वन हो जाएगी, वन और टू में होगा। क्या A J A J plus one से बड़ा है, क्या ग्यारह नौ से बड़ा है? हाँ बड़ा है, तो रिप्लेस कर दो, स्वैप कर दो। In fact swapping is the term, swap कर दो। नौ की जगह ग्यारह रख दो, ग्यारह की जगह नौ रख दो, और ये हमारा नया एरे बन गया। अब दो और तीन में देखो, ग्यारह यानी कि इंडेक्स दो पर और इंडेक्स तीन पर, ग्यारह और दो, क्या ग्यारह बड़ा है दो से? हाँ, ग्यारह को और दो को इंटरचेंज कर दो, यानी कि स्वैप कर दो। तो हमें बेसिकली क्या करना है, हमें इस इफ़ के अंदर लिखना है कि यार अगर ऐसा हो जाता है, अगर जो पहला शुरुआती एलिमेंट है यानी कि जे वाला जो एलिमेंट है, जे की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक जा रही है, ज़ीरो से लेके n minus I minus one तक जा रही है। अगर हमारे कंपैरिजन में कुछ ऐसा हो रहा है कि पहले अकर करने वाला एलिमेंट बड़ा है आगे वाले एलिमेंट से, तो हमें स्वैपिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। अब आप यहाँ पर एक स्वैप फंक्शन लिख सकते हो इस चीज़ को ईजी करने के लिए, या फिर यहीं पर आप लोग स्वैपिंग कर सकते हो। अब स्वैपिंग मैं यहीं पर कर देता हूँ, बट, uh, आपको बहुत सारी इंप्लीमेंटेशन मिलेंगी, बहुत सारे बुक के ऑथर्स क्या करते हैं, एक अलग से फंक्शन बना देते हैं, वो भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूंगा temp is equal to A J, ठीक है, A J is equal to, और ये मैंने आप लोगों को समझाया था कि ये चीज़ स्वैपिंग कैसे करती है। A J is equal to A J plus one और A J plus one is equal to temp, ठीक है, A J plus one is equal to temp. और टेम्प क्या है, टेम्प एक इंटीजर है, इंट टेम्प करके हमने यहाँ पर ही बना लिया, ठीक है, इंट टेम्प करके हमने बना लिया। तो A J plus one is equal to temp यहाँ पर आ गया। Temp is equal to A J, A J is equal to A J plus one, A J plus one is equal to temp. ये क्या करेगा, ए जे और ए जे प्लस वन को रिप्लेस कर देगा, स्वैपिंग कर देगा, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं करेगा, ठीक है। बस हमको इतना करना है और हमारा एरे सॉर्ट हो जाएगा और बाकी सारी चीज़ें अपने आप ऑटोमेटिकली, अम, हैंडल हो जाएंगी, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, ये जो हमारे पासेस हैं ये हम चला रहे हैं एन माइनस वन तक, यानी कि एन माइनस वन पास हम चला रहे हैं। उसके बाद हर पास के लिए हम ये चीज़ कर रहे हैं। तो मेरे हिसाब से this should sort the array. देखते हैं इस चीज़ को रन करके। तो यहाँ पर मुझे एक चीज़ और करनी चाहिए थी, ये जो प्रिंट एरे है इसको मुझे प्रिंट एफ लगाकर एक बैक स्लैश एन भी देना चाहिए था अंत में, ताकि मुझे एक न्यू लाइन मिल जाए। एक बार एरे प्रिंट होता है तो मुझे न्यू लाइन मिल जाए। अभी रन करता हूँ तो देखो ये एरे पहले ऐसा दिखता था, अब ये सॉर्टेड है, अब ये सॉर्टेड है। तो bubble sort इतना ही आसान है बस। एक तो आप लोगों को फॉर लूप लगाना है नंबर ऑफ पासेस के लिए, और एक फॉर लूप आप लोगों को लगाना है कंपैरिजन के लिए, यानी कि एक पूरे पास के लिए। तो ये तो, अ, एन माइनस वन पासेस करेगा पूरे, और एक पास ये है, हर पास के लिए ये कुछ ऐसा करेगा कि यार अगर jth element J plus one element से बड़ा है तो इंटरचेंज कर देगा ए जे और ए जे प्लस वन को स्वैपिंग कर देगा, ठीक है।
अब मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में एक बात बोली थी कि क्या bubble sort को अडेप्टिव बनाया जा सकता है, और मैंने वहाँ पर आप लोगों को बोला था कि जो bubble sort है उसको अडेप्टिव वो होता नहीं है, उसको बनाया जा सकता है अडेप्टिव। इस बात का मतलब क्या था? अडेप्टिव बनाया जा सकता है बात का क्या मतलब है? अडेप्टिव बनाया जा सकता है बात का मतलब ये है कि मैं कुछ ऐसा कर सकता हूँ कि अगर मेरा एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है तब मुझे सिर्फ एक पास में ही रिजल्ट मिल जाए। लेकिन मुझे ऐसा कैसे पता चलेगा कि जो मेरा एरे है वो ऑलरेडी सॉर्टेड है, ये मुझे कैसे पता चलेगा? तो देखो मुझे ये कैसे पता चलेगा इस बारे में डिस्कस करने के लिए मैं एक सॉर्टेड एरे यहाँ पर लिखता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि एक बी नाम का एरे लूँगा, इनफैक्ट मैं ए टू नाम का ले लेता हूँ एक एरे, और इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ या फिर ए ही रहने देता हूँ इसको, और इसको जो सॉर्टेड एरे है वो लिख देता हूँ, ठीक है। तो मैं लिखूँगा one two three four five six, ठीक है। अब जब हमारा पहला पास चल रहा होगा, ध्यान से सुनना इस बात को, देखो मिस मत करना जो मैं बता रहा हूँ अभी, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो मेरा पहला पास होगा उसमें इन दो को कंपेयर किया जाएगा पहले, ठीक है, यानी कि ये वाली कंडीशन वन और टू के लिए लगेगी। क्या ये कंडीशन के अंदर जाएगा? नहीं, ये कंडीशन के अंदर नहीं जाएगा। फिर उसके बाद टू और थ्री के बीच में ये कंडीशन लगेगी। जब टू और थ्री के बीच में ये कंडीशन लगेगी, क्या ये कंडीशन के अंदर जाएगा? क्या कंडीशन ट्रू होगी? कंडीशन ट्रू होगी ही नहीं, क्योंकि कोई एलिमेंट की स्वैपिंग रिक्वायर्ड है ही नहीं। फिर ये थ्री और फोर को स्वैप करने की कोशिश करेगा अगर ये जो पहला वाला है वो बड़ा है आगे वाले से, लेकिन ऐसा होगा ही नहीं। सिमिलरली यहाँ पर भी ये नाकाम रहेगा, यहाँ पर भी ये नाकाम रहेगा। तो अगर ये हमेशा नाकाम रह रहा है तो इसका मतलब एरे सॉर्टेड है। अगर आप लोगों को कोई दो एडजेसेंट एलिमेंट्स ऐसे मिल ही नहीं रहे हैं एरे में कि पहला एलिमेंट जो है वो आगे वाले एलिमेंट से जो है बड़ा है, अगर ऐसा आपको हो ही नहीं रहा है तो इसका मतलब एरे आपका ऑलरेडी सॉर्टेड है। इसका मतलब यही है कि जो सबसे बड़े एलिमेंट्स हैं वो सबसे एंड में रखे हुए हैं और आपका एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है। तो आपका ये जो एरे है सिर्फ एक पास को करके पता लगाया जा सकता है कि ये ऑलरेडी सॉर्टेड है। तो हम इतने सारे पास क्यों करेंगे? हम यहाँ पर एन माइनस पास फिर क्यों करेंगे जब हमको एक ही पास में रिजल्ट मिल रहा है तो? लेकिन हमें पता कैसे चलेगा कि एक पास में हमको रिजल्ट मिल रहा है या नहीं मिल रहा है? या फिर अगर ऐसा दूसरे या तीसरे पास में भी हो जाता है तो भी हम चाहेंगे कि हम वहीं पर रुक जाएं। जैसे ही ये इफ़ के अंदर किसी भी पास के लिए घुस नहीं रहा है, हम चाहेंगे कि यहाँ पर क्या हो जाए कि ये जो सॉर्टिंग की प्रक्रिया है वो रुक जाए, ठीक है। तो ये चीज़ मैं कैसे करूँगा? मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि आपका जो हर पास के बाद, हर पास के बाद मैं एक वेरिएबल बना लूँगा, एक Is sorted, ठीक है, और इसको मैं इस सॉर्टेड को ज़ीरो कर दूंगा, ठीक है। इस सॉर्टेड का मतलब क्या है कि क्या ये सॉर्टेड है, ठीक है। अगर ये ऑलरेडी सॉर्टेड है तो इसको मैं वन कर दूंगा, वरना मैं इसको ज़ीरो कर दूंगा, ठीक है। और is sorted is equal to zero मैंने यहाँ पर कर दिया। अब मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि यहाँ पर कुछ ऐसे बोलूँगा कि ये ऑलरेडी सॉर्टेड है, ठीक है। अब अगर ये इसके अंदर नहीं गया तो ये ऑलरेडी सॉर्टेड है, अगर ये इसके अंदर गया तो ये ऑलरेडी सॉर्टेड नहीं है, क्योंकि जब स्वैपिंग करनी पड़ रही है इसका मतलब सॉर्टेड नहीं है। तो अगर ये इस इफ़ के अंदर जाएगा तो मैं डायरेक्टली इस सॉर्टेड is equal to क्या लिख दूंगा, ज़ीरो लिख दूंगा। मैं कहूँगा नहीं यार तुम सॉर्टेड नहीं हो, ठीक है। और एक बार ये पास जैसे ही ख़त्म हो जाएगा मैं यहाँ पर चेक कर लूँगा इफ़ इज सॉर्टेड, ठीक है। क्या करूँगा मैं, मैं लिख दूंगा यहाँ पर रिटर्न, यानी कि इस फंक्शन को ख़त्म करो, ये सॉर्ट हो चुका है, ठीक है। तो कितने पासेस यहाँ पर चलेंगे मेरे इस एरे के, सिर्फ एक पास में काम हो जाएगा मेरा। तो आपको कैसे पता चलेगा कौन सा पास चल रहा है, मैं यहाँ पर एक प्रिंट एफ लगा देता हूँ और मैं working on pass number percentage D backslash N लिख देता हूँ यहाँ पर, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा आई, ठीक है, इनफैक्ट आई प्लस वन, क्योंकि आई ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है। अगर मैं इसको रन करूँ तो आप देखो ये working on pass number one इसने कहा और एक पास में ही मुझे सॉर्टेड एरे मिल गया। लेकिन अगर ये एरे सॉर्टेड नहीं है, यानी कि अगर मैं इसको कमेंट आउट करूं और इसको अनकमेंट कर दूं, तो आप लोगों को यहाँ पर देखो पांच पास इसने करे सॉर्ट करने के लिए इस एरे को, one two three four five. और यहाँ पर अगर एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है तो मेरा काम एक ही पास में हो गया। क्यों हुआ एक ही पास में, बहुत सारे लोगों को अभी भी समझ में नहीं आया होगा, बने रहो वीडियो में, बता रहा हूँ, बता रहा हूँ, एक बार और बता रहा हूँ, जिसको समझ में नहीं आया उसके लिए बता रहा हूँ एक बार और, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ पर क्या किया, ये इस सॉर्टेड वाला मैंने क्या किया एक बार और बताता हूँ। मैंने यहाँ पर कुछ ऐसा बोला कि यार देखो ये मेरे एरे एलिमेंट्स हैं, ठीक है, कहाँ गया, हम्म, ये, ये मेरे एरे एलिमेंट्स हैं, ठीक है। अगर ये ऑलरेडी सॉर्टेड होंगे तो क्या मुझे इन कंपैरिजन्स को करने के बाद स्वैपिंग करने की ज़रूरत पड़ेगी? नहीं पड़ेगी। आप ये चीज़ चेक कर लो, अगर आपका एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है तब आपको इन सारे कंपैरिजन्स को करने के बाद स्वैपिंग की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। इसका मतलब ये एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है, तो ये इस बात का सबूत हो जाएगा कि ये ऑलरेडी सॉर्टेड है। तो जब मुझे पहले पास में ही ऐसा दिखता है कि मुझे कोई स्वैपिंग ही करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब एरे सॉर्टेड है। अब क्योंकि एरे सॉर्टेड है इसलिए क्या मुझे बाकी के पासेस कराने की ज़रूरत है? नहीं। देखो कराने को तो मैं कितने भी पास करा लूँ, लेकिन मैं थोड़ा ना चाहूँगा कि मैं बहुत सारे पास कराऊँ। मुझे तो अपने एरे को सॉर्ट करने से मतलब है। एक बार सॉर्टिंग हो रही है मेरी, कम से कम टाइम में हो रही है, मुझे खुश रहना चाहिए। तो फर्स्ट पास में ही अगर मुझे कोई स्वैपिंग नहीं मिलती है देखने को, इसका मतलब ये हुआ कि एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है, और क्योंकि एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है इसका मतलब क्या हुआ कि आप यहाँ पर इसको रिटर्न करा सकते हैं फंक्शन को एक पास के बाद ही। तो मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि अगर ये इफ़ के अंदर जाता ही नहीं है, यानी कि इस सॉर्टेड की वैल्यू जो है वो वन ही रहती है, हर पास पे मैं इस सॉर्टेड की वैल्यू वन कर दे रहा हूँ जानबूझकर कि अगर ये सॉर्टेड नहीं है तभी इस सॉर्टेड ज़ीरो होगा, अगर ये सॉर्टेड है तो मैं रिटर्न कर दूंगा। समझ गए आप लोग इस बात को? अब आप लोग I hope समझ गए होंगे, और अगर नहीं समझे हो अभी भी तो मैं कहूँगा वीडियो को थोड़ा सा पीछे करके देख लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कुछ कॉन्सेप्ट्स ऐसे होते हैं जो कि दो तीन चार बार समझ में आएंगे देखने के बाद, तो मैं बस आप लोगों को यही बोलूँगा थोड़ा पीछे करके मेरी बात को ध्यान से सुन लो, मैंने बहुत अच्छी तरह से बता दिया, I hope so. और यहाँ पर अब हम लोग देखेंगे थोड़े से और एग्जाम्पल्स, एक और एरे का एग्जाम्पल ले लेते हैं। यहाँ पर देखते हैं सॉर्ट हो रहा है एरे हमारा या नहीं हो रहा है, इन दोनों को कमेंट आउट कर देते हैं। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि कुछ इस तरह से नंबर्स ऐड करूँगा, वन टू फाइव सिक्स और यहाँ पर नाइन एटी सेवन रन किया इसको, और लगता है मैंने कोई गड़बड़ कर दी क्या, ये क्या कह रहा है रीडेफिनेशन, ओ मैंने इसको कमेंट आउट नहीं किया। हाँ तो देखो यहाँ पर वन टू फाइव सिक्स मैंने ये ए इज़ इक्वल टू कुछ इस तरह से लिखा था, और मुझे इसकी लेंथ को भी देना पड़ेगा, दो दो चार दो छः दो आठ दो दस और ग्यारह, ग्यारह लेंथ है इसकी। तो यहाँ पर देखो इसमें पांच पासेस हुए और पांच पासेस के बाद ये सॉर्ट हो गया, इसलिए रिटर्न हो गया। तो मैं चाहूँगा कि मैं ये वाली इंप्लीमेंटेशन bubble sort की यूज़ करूँ, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, दो अलग अलग फंक्शन बना लेता हूँ, ये bubble sort अडेप्टिव है और एक सिर्फ नॉर्मल वाला bubble sort भी बना देता हूँ कि मैंने इसको अडेप्टिव कर दिया, और आप में से कई लोगों को सिर्फ जो नॉर्मल सिंपल वाला bubble sort है वो चाहिए होगा, तो मैं ये जो इस सॉर्टेड वाली कहानी मैंने यहाँ पर लिखी है वो पूरी वो हटा देता हूँ। तो आप bubble sort रन करो या bubble sort अडेप्टिव रन करो, बात वही है। अगर आप bubble sort नॉर्मल रन करोगे तो आपके दस पासेस लगेंगे, वरना आपका जैसे ही एरे सॉर्ट होता है अडेप्टिव वाले में तो ये यहाँ पर रिटर्न कर देगा, तो आपको परफॉर्मेंस अच्छी देखने को मिलेगी। तो bubble sort अडेप्टिव में, यानी कि वो वाला bubble sort जिसमें मैंने उसको अडेप्टिव बना दिया, उसमें आप लोगों को देखने को ये मिलेगा कि आपका जो एरे है अगर वो ऑलरेडी सॉर्टेड कहीं भी हो जाता है किसी भी पास में, उसके आगे पास करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो उसके आगे आप लोगों को ये जो हम first pass, second pass, third pass कर रहे थे, ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। I hope कि क्लियर हो गया सबको।
ये Source Code आपको मिल जाएगा, ये मैं दे दूंगा। और मैं आप लोगों को ये रिकमेंड करूँगा कि यार आप लोग खुद टाइप करो इस चीज़ को, ठीक है, और खुद यहाँ पर क्लिक करके रन करके देखो इस चीज़ को, और देखो कि एरे एक्चुअल में सॉर्ट हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। और I hope कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा। और उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने बाय एनी चांस अभी भी अगर ये डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम की playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको ज़रूर एक्सेस कर लेना। और इसमें मैंने सब कुछ बताया हुआ है स्टार्टिंग से डेटा स्ट्रक्चर्स एल्गोरिथम के जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं उनको आसानी से ब्रेक डाउन किया है। और ये वो सारी टेक्निक्स हैं जो मुझे किसी ने नहीं बताई यार। और आप लोगों को भी मैं चाहता हूँ कि ये टेक्निक्स अच्छी तरह से क्लियर हो जाएं, और इसीलिए वीडियोस ऐड कर रहा हूँ इस playlist में। इसको ज़रूर एक्सेस करना है, क्लिक करके बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके सेव। और अगर आप लोगों को लगता है यार हाँ ये कोर्स हेल्पफुल है तो उसको ज़रूर वीडियो को लाइक करना। और अगर आपको लगता है कि यार मज़ा ही आ गया तो यार Instagram पे शेयर ज़रूर करना। और अगर आप लोग मुझे टैग करते हो स्टोरी पे तो मैं आपको वापस से टैग करके आप लोगों को स्टोरी में लगाता हूँ ज़रूर से, ठीक है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.